संज्ञा विकार, कारक। बच्चों, आज मैं आपको कारक के विषय में समझाऊँगी। बच्चों, इन वाक्यों को पढ़िए। सुमन ने सुषमा को उपहार दिया। मछलियाँ तालाब में तैर रही हैं। पेड़ से सेब गिरा। भैया नाना जी के लिए पानी लाए। बच्चों, वाक्यों के ये रंगीन शब्द ने, में, से के लिए कारक कहलाते हैं, क्योंकि बच्चों, इनके द्वारा वाक्य का पूर्ण एवं स्पष्ट अर्थ प्रकट होता है। इस प्रकार संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है, उसे कारक कहते हैं। कारक आठ प्रकार के होते हैं। कर्ता कारक। बच्चों, कर्ता का अर्थ होता है कार्य करने वाला तथा कर्ता की पहचान ने कारक चिन्ह के द्वारा होती है। इस प्रकार संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया करने वाले यानी कि कार्य करने वाले का पता चलता है, उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे माँ ने सब्जी बनाई। इस वाक्य में सब्जी बनाने का कार्य माँ ने किया है, इसलिए इस वाक्य में माँ कर्ता है और इसके साथ लगा ने कारक चिन्ह है, इस कारण यह कर्ता कारक है। कर्म कारक। बच्चों, कर्ता द्वारा किए गए काम का प्रभाव जिस शब्द पर पड़ता है वह शब्द कर्म होता है तथा कर्म की पहचान को कारक चिन्ह द्वारा होती है। इस प्रकार वाक्य में क्रिया का फल कर्ता पर न पड़कर जिस अन्य संज्ञा शब्द पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जैसे श्वेता ने अतुल को हिंदी पढ़ाई। इस वाक्य में श्वेता कर्ता द्वारा हिंदी पढ़ाने के कार्य का प्रभाव अतुल पर पड़ रहा है, इसलिए यहाँ अतुल शब्द कर्म है तथा को कर्म कारक का चिन्ह है। बच्चों, कर्म कारक को प्रश्न पूछकर भी समझा जाता है। जैसे प्रश्न किया जाए, हिंदी किसे या किसको पढ़ाई, तो उत्तर मिलेगा अतुल को। इस प्रकार अतुल शब्द कर्म कारक को प्रकट करता है।
करण कारक। कर्ता जिस साधन या माध्यम से कार्य करता है, उस साधन या माध्यम को करण कारक कहते हैं। बच्चों, कार्य करने वाला यानी कि कर्ता जिस साधन या माध्यम से कार्य करता है, वह साधन या माध्यम करण कारक होता है तथा इसकी पहचान से या द्वारा इन चिन्हों से होती है। जैसे, पीयूष ने गिलास से पानी पिया। इस वाक्य में पीयूष ने किस साधन से पानी पिया? गिलास से। यहाँ पीयूष कर्ता द्वारा पानी पीने का कार्य गिलास से या गिलास के द्वारा किया गया है, इसलिए यहाँ गिलास करण कारक है। संप्रदान कारक। बच्चों, कर्ता यानी कि कार्य करने वाला जिसके लिए कार्य करता है या जिसे कुछ देता है, इस बात की जानकारी या बोध जिस शब्द से होता है वह संप्रदान कारक होता है तथा इसे के लिए तथा को कारक चिन्हों द्वारा पहचाना जाता है। इस प्रकार कर्ता जिसके लिए कार्य करता है या जिसे कुछ देता है, इसका पता जिस शब्द से चलता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे, दादाजी विशाल के लिए फल लाए। वाक्य में दादाजी किसके लिए फल लाए? विशाल के लिए। यहाँ दादाजी कर्ता द्वारा फल लाने या देने का कार्य विशाल के लिए या विशाल को किया गया है, इसलिए विशाल संप्रदान कारक है। अपादान कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने और तुलना करने का पता चलता है, उसे अपादान कारक कहते हैं। यानी कि वाक्य में जिस शब्द द्वारा एक दूसरे से अलग होने या तुलना होने का पता चलता है, वह शब्द अपादान कारक होता है तथा इसे से कारक चिन्ह द्वारा प्रकट किया जाता है। जैसे, विनय अविनाश से चतुर है। इस वाक्य में विनय की अविनाश से तुलना की जा रही है, इसलिए अविनाश अपादान कारक है। एक और उदाहरण देखते हैं। पेड़ से फल गिरा। इस वाक्य में फल पेड़ से गिर गया है, यानी कि पेड़ से अलग हो गया है। यहाँ फल का पेड़ से अलग होने का भाव है, इसलिए पेड़ अपादान कारक है।
संबंध कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के दूसरे संज्ञा शब्दों से प्रकट हो, उस रूप को संबंध कारक कहते हैं। यानी कि किसी वाक्य में आए वे संज्ञा या सर्वनाम शब्द जो वाक्य के अन्य शब्दों से अपना संबंध प्रकट करते हैं, संबंध कारक होते हैं तथा इन्हें का, के, की, रा, री, रे, ने, नी आदि चिन्हों से प्रकट किया जाता है। जैसे, मेरी नानी जी खाना बना रही हैं। इस वाक्य में नानी जी का संबंध मुझसे, यानी कि वाक्य बोलने वाले से प्रकट हो रहा है, इसलिए मेरी संबंध कारक है। एक और उदाहरण देखते हैं। वह चारू का घर है। इस वाक्य में घर का संबंध चारू से प्रकट हो रहा है, इसलिए चारू का संबंध कारक है। अधिकरण कारक। संज्ञा की जिस रूप से क्रिया के आधार, समय और स्थान, यानी कि कार्य के होने का स्थान या समय आदि का पता चलता है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं तथा इसे में एवं पर चिन्हों द्वारा प्रकट किया जाता है। जैसे, निहाल कमरे में सो रहा है। इस वाक्य में निहाल के सोने का स्थान पता चल रहा है, इसलिए कमरे में अधिकरण कारक है। अब बात करते हैं कारक के आठवें तथा अंतिम भेद की, जो है संबोधन कारक। बच्चों, जिन संज्ञा शब्दों का प्रयोग किसी के संबोधन यानी कि किसी को आदर पूर्वक के रूप में बुलाने या पुकारने के लिए किया जाता है, उन्हें संबोधन कारक कहते हैं। इन्हें अरे, रे एवं हे कारक चिन्हों द्वारा प्रकट किया जाता है। जैसे, अरे गौरव, कहाँ जा रहे हो? हे ईश्वर, हम पर दया करो। इन वाक्यों में गौरव और ईश्वर का प्रयोग संबोधन के रूप में हुआ है और इन्हें अरे और हे कारक चिन्हों से प्रकट किया है, इसलिए गौरव और ईश्वर संबोधन कारक हैं।
यहाँ एक विशेष बात ध्यान रखने योग्य है। संबोधन कारक के साथ विस्मयादिबोधक चिन्ह अवश्य लगाया जाता है। तो प्यारे बच्चों, अब आप कारक भली भांति समझ चुके होंगे। लेकिन कारक एवं उनके चिन्हों को और अच्छी तरह से याद करने के लिए इस सारणी को एक बार ध्यान से पढ़िए। कारक चिन्ह। कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होने के लिए संबंध का की के रा री रे ना नी नु अधिकरण में पर। संबोधन हे रे अरे।